तो अब हम चलते हैं नेचर और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Sovereignty के टॉपिक पर, जिस पर कि हम कुछ बेसिकली कैरेक्टरिस्टिक्स जानेंगे कि क्या होते हैं Sovereignty के। तो सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक Sovereignty के बारे में जो है वो ये कि एब्सोल्यूटनेस। कहने का मतलब कि Sovereignty जो चीज़ है वो एब्सोल्यूट होती है और अनलिमिटेड भी होती है, यानी कि उस पर किसी तरह की कोई लिमिटेशन नहीं होती। हालांकि कुछ इसके एक्सेप्शंस हैं, वो क्या हैं वो अभी आगे हम देखेंगे। पर in general, as a general rule, Sovereignty एक एब्सोल्यूट फिनोमिना है और इस पर किसी तरह की कोई लिमिटेशन भी नहीं होती। कोई लीगल पावर, किसी भी तरह की कोई लीगल पावर नहीं होती है Sovereignty के ऊपर, जो कि स्टेट के अंदर भी आपको देखने को मिले या उसके बाहर भी आपको देखने को मिले। कोई भी फार-, फॉरेन पावर या फिर कोई भी ऐसी डोमेस्टिक लीगल पावर किसी स्टेट में एग्जिस्ट नहीं कर सकती जो कि, अ, अपनी पावर एक्सरसाइज करे Sovereignty के ऊपर। ठीक है, Sovereignty का मतलब ही एब्सोल्यूट सुप्रीम, कोई पावर भले स्टेट के अंदर हो या बाहर, उसके ऊपर कोई भी ऑर्डर या कोई भी तरीके की सुप्रीमेसी नहीं एक्सरसाइज कर सकती। It is supreme all over the individuals and the groups within the state. जितने भी सिटीजन्स हैं, जितने भी लोग हैं, जितने भी ग्रुप्स हैं, जितने तरह तरह के लोग हैं, सभी के ऊपर जो है, अ, सुप्रीम अथॉरिटी जो है Sovereignty रखती है, जो भी स्टेट उस स्टेट के अंदर बिलोंग करते हैं। स्टेट मतलब यहाँ पे एक देश से भी समझ सकते हो। हालांकि यहाँ पे जो वर्ड इस्तेमाल हुआ है स्टेट, इसका एग्जैक्ट मीनिंग वही है जो POLITICAL SCIENCE में स्टेट के कॉन्सेप्ट में होता है। अब वो स्टेट का कॉन्सेप्ट आप में से ज़्यादातर ने पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा तो मैंने उसको एक वीडियो लेक्चर में डिटेल में कवर किया है। तो यहाँ पे जो स्टेट वर्ड है या आगे भी जो आपको मिला या इससे पहले भी जो मिला था, उस POLITICAL SCIENCE में कहीं पे भी आप स्टेट वर्ड सुने ना, आप उसको एक देश की तरह समझ सकते हैं समझने के लिए, पर इसका मतलब वही स्टेट होता है जिसके वो चार एसेंशियल्स हों, वो सारी कंडीशन सेटिस्फाई हों। ठीक है, तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। बाकी लेक्चर आपने नहीं देखा तो आप देख सकते हो। State issues orders to all, it receives orders from none due to sovereignty. State जो है बेसिकली Sovereignty की होने की ही वजह से, क्योंकि स्टेट के पास Sovereignty होती है, स्टेट जहाँ है वहीं पर Sovereignty एग्जिस्ट कर भी पाएगी। ठीक, तो इसकी वजह से क्या है, वो हर किसी पर ऑर्डर्स, अ, अ, लगा सकता है, किसी को कुछ भी ऑर्डर कर सकता है, किसी भी ग्रुप को, किसी भी इंडिविजुअल को, लीगली और अदरवाइज भी, अदर फॉर्म्स ऑफ पावर भी। और ऑर्डर ये किसी से भी रिसीव नहीं करता, क्योंकि भाई इसके पास Sovereignty है, पहले ही कहा सुप्रीम है, अनलिमिटेड है, विदाउट लिमिटेशन है।
इस Sovereignty जो है वो किसी स्टेट की पर्सनैलिटी को डिफाइन करता है। इससे कहने का मतलब जैसे कि आपके विचार क्या हैं, आप किस तरीके की बातें बोलते हो, आपकी वैल्यूज़ क्या है, आपकी मॉरलिटी क्या है, आपको किस तरह के संस्कार मिले हैं, किस तरह की परवरिश आपको मिल रखी है बचपन से, इन सब बातों पर किसी इंसान की पर्सनैलिटी डिपेंड करती है। उसी तरीके से किसी स्टेट को, जिसके चार एसेंशियल्स होते हैं, स्टेट POLITICAL SCIENCE वाला, उस स्टेट की जो पर्सनैलिटी है, अगर स्टेट को हम पर्सोनिफाई करने की कोशिश करें, एक इंसान की तरह देखने की कोशिश करें, तो हम ये पाएंगे कि Sovereignty उसकी पर्सनैलिटी डिफाइन करती है। ठीक, हालांकि इसीलिए मैं कह रहा था कि वैसे तो as a general rule Sovereignty पर कोई लिमिटेशंस नहीं होते, हालांकि कुछ इसके एक्सेप्शंस हैं, जैसे कि नेचुरल राइट्स। हम सबके कुछ नेचुरल राइट और, और भी चीज़ें होती हैं नेचुरल राइट्स में, ठीक है, वो आप गूगल करके भी देख सकते हो, नहीं तो मैं स्क्रीनशॉट लगा दूंगा। तो नेचुरल राइट्स हो गए, कुछ कस्टम्स हो गए या बिलीफ्स हो गए। जैसे कोई सोसाइटी होती है तो कुछ सोसाइटीज़ में कुछ ऐसी प्रथाएं होती हैं, कुछ ऐसे you know activities होती हैं जो कि सदियों से चली आ रही हैं, लोगों ने कभी उसे क्वेश्चन नहीं किया, वो जब से पैदा हुए उनके माँ बाप ने उनको सिखाया, फिर वो अपने बच्चों को सिखाते हैं। तो कुछ ऐसे कस्टम्स, कुछ रीति रिवाज, कुछ ऐसे प्रथाएं होती हैं हर सोसाइटी में, हर स्टेट में, जिनको कोई क्वेश्चन नहीं करता और टाइम इमोमोरियल यानी कि बहुत पहले से चलती आ रही हैं। तो वो भी क्या है, वो भी Sovereignty की लिमिटेशंस हैं। इन कस्टम्स और इन बिलीफ्स को Sovereignty ख़त्म नहीं कर सकती क्योंकि ये बहुत समय से चली आ रही हैं। इंटरनेशनल लॉज, कई बार ऐसा क्या होता है कि आज के समय में खास करके ये पॉइंट बहुत रेलेवेंट है। अब इंडिया है तो लाइक हम दूसरे देशों से बिजनेस करते हैं, दूसरे देशों के साथ हमारा ट्रेड और कॉमर्स है। अमेरिका है, भले वो सुप्रीम पावर हो, वो भी अपने हथियार बेचता है, अदर चीज़ें भी बेचता है, बिजनेस करता है, ट्रेड करता है अलग-अलग देशों के साथ। और जब आप अलग-अलग देशों के साथ या फिर कहूँ मैं अलग-अलग स्टेट्स के साथ आप बिजनेस कर रहे हो, ट्रेड कर रहे हो, कम्युनिकेट कर रहे हो, तो उस केस में कुछ इंटरनेशनल लॉज हैं, कुछ इंटरनेशनल नियम कानून है जो आपको पालन करना ही होगा। ठीक है, वो भी क्या है, एक तरीके की लिमिटेशन हो जाती है Sovereignty के ऊपर। ये पॉइंट इंटरनेशनल वाला जो है खास करके रिलेवेंट है आज के समय में। तो ये रहा हमारा पहला कैरेक्टरिस्टिक Sovereignty के बारे में, जो कि एब्सोल्यूटनेस। हम आगे चलते हैं। हाँ, दूसरा जो हमारा कैरेक्टरिस्टिक है वो है यूनिवर्सैलिटी। अब इसका क्या मतलब है भाई? State Sovereignty is comprehensive and universal. It state's authority covers all persons, all the things, all the groups and all the association within its territory. State की टेरिटरी के अंदर, टेरिटरी भी एक एसेंशियल होता है स्टेट का, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और नहीं पता तो आप lecture देख सकते हो। मैं बार-बार इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि स्टेट का कॉन्सेप्ट बहुत, क्यों आगे भी ऐसी चीज़ें आएंगी, ऐसे स्टेटमेंट्स आएंगे थिंकर्स के, ऐसी लाइनें आएंगी जहाँ पे स्टेट का वही एग्जैक्ट मतलब आपको अगर नहीं पता तो आप पूरी बात का जिस्ट नहीं समझ पाओगे, आपका कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर हो पाएगा, इसलिए मैं कह रहा हूँ।
और हाँ तो इस पॉइंट पे आता है, इस, इसका ये यूनिवर्सैलिटी का यही मतलब है कि भाई स्टेट की जो अथॉरिटी है, उसकी जो पावर है, वो हर किसी पर यूनिवर्सली अप्लाई होती है, ठीक है। चाहे कोई भी इंसान हो, उसका कोई भी जेंडर हो, कास्ट हो, है ना, अमीर हो, गरीब हो, कोई भी चीज़ हो, कोई भी टेरिटरी में किसी भी तरह की प्रॉपर्टी हो, कोई भी ग्रुप हो, कोई भी एसोसिएशन हो, सब पर इक्वल अथॉरिटी एक्सरसाइज करता है स्टेट सॉवरेनिटी के होने की वजह से। नो एक्सेप्शंस, जनरली एक्सेप्शंस इसके नहीं होते हैं, बट इसके भी कुछ you know as any other phenomena, common phenomena, इस यूनिवर्सैलिटी कैरेक्टरिस्टिक का भी एक एक्सेप्शन है। वो क्या है? वो है diplomatic representatives from other state. अब क्या होता है, जैसे कि आपने अक्सर सुना होगा किसी फलाना देश के फॉरेन मिनिस्टर इंडिया में दौरा करने आए, ठीक है, कई कोई एजेंट आया, इंसान किसी और दूसरे देश का रिप्रेजेंटेटिव काइंड ऑफ हमारे देश में आया, तो ये लोग जब आते हैं या हमारे देश से भी दूसरे देश में जब आ, हमारे representative, diplomatic representatives, agents, foreign minister ये सब जाते हैं ना, तो इनके लिए कुछ एक्सेप्शन बनाए जाते हैं। हालांकि सॉवरेनिटी तो स्टेट के पास होती है, वो चाहे तो उन पर वही नियम कानून अप्लाई करे जो कि एक फॉरेन सिटीजन पर अप्लाई होने चाहिए। कोई फॉरेन सिटीजन पार्लियामेंट के गार्डन में घूम रहा है, ये कोई अलाउड नहीं है फॉर किसी फॉरेन सिटीजन को, पर ऐसी जगहों पर ले जाना दौरे के पर्पज़ से, you know business के पर्पज़ से, डीलिंग के पर्पज़ से, कुछ ऐसे एक्शंस परफॉर्म किए जाते हैं as an exception in diplomatic representatives के लिए, क्योंकि वो ज़रूरी होता है। क्योंकि ये बात अगले पार्ट में, diplomatic immunity is basically based on courtesy and can be, एक सेकेंड नीचे कर लूँ मैं, हाँ, and can be revoked by the sovereign, ठीक है। ये क्या होता है, ये एक तरह का कर्टिजी होता है कि भाई फलाने देश का diplomatic representative, foreign minister, agent हमारे यहाँ आया है, इसको थोड़ी इज्जत दो, अपने पार्लियामेंट में भी आप घुमा रहे हो या फिर किसी ऐसी जगह पे जहाँ पे किसी सिटीजन को भी एंट्री ना मिले जनरली, वहाँ पर आप लेके जा रहे हो उसको, बावजूद इसके कि वो किसी फॉरेन कंट्री का सिटीजन है। वो ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि वो एज ए इज्जत होती है ना, अतिथि देवो भव हमारे देश में तो और ही माना जाता है, अतिथि देवो भव। आपने नरेंद्र मोदी जी को देखा होगा, जब भी वो किसी फॉरेन एजेंट, डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेटिव से मिलते हैं तो हमेशा मुस्कुराहट के साथ, एक वार्मथ के साथ मिलते हैं, क्योंकि भाई हम ग्लोबलाइजेशन में जी रहे हैं ना। अगर आ, आपके रिश्ते आ, बाकी देशों से अच्छे नहीं हैं तो आप कैसे ग्रो कर पाओगे, कैसे सुप्रीम पावर बन पाओगे। तो इसी वजह से सॉवरेनिटी के होते हुए भी, यूनिवर्सैलिटी कैरेक्टरिस्टिक होते हुए भी डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेटिव एक एक्सेप्शन बन जाते हैं सॉवरेनिटी सॉवरेनिटी के केस में। ठीक, अब आगे चलते हैं।
तीसरा जो कैरेक्टरिस्टिक है वो है परमानेंस। इसका क्या मतलब है भाई? Sovereignty is permanent as long as the state exists. It survives the changes, holder of sovereignty, death, dissolution of ruler, doesn't end sovereignty, it transfer to the succession. ठीक है, तो Sovereignty क्या है? ये अपने आप में परमानेंट फिनोमेना है भाई। देखो, जब तक एक स्टेट एग्जिस्ट कर रहा है, उसके सारे एसेंशियल सेटिस्फाई हो रहे हैं, उस स्टेट के पास Sovereignty है। उसको एक्सरसाइज करने वाला व्यक्ति, उसको एक्सरसाइज करने वाली सरकार, उसको एक्सरसाइज करने वाली कोई अथॉरिटी वो बदल सकती है। मान लो कभी आर्मी यू नो सत्ता पलट कर देती है, पाकिस्तान में होता ही रहता है, जैसे आर्मी कभी उस Sovereignty को एक्सरसाइज करती है, कभी लोगों द्वारा चुनी गई सरकार उस Sovereignty को एक्सरसाइज करती है, कभी कोई व्यक्ति भी एक्सरसाइज कर सकता है किसी स्टेट में Sovereignty को, ठीक है। पर लोग बदलते जाएंगे, कपड़े बदलते जाएंगे, इंसान का शरीर वही रहेगा, Sovereignty वैसी की वैसी ही है, वो डेड नहीं हो सकती, उसकी डेथ नहीं हो सकती, वो डिसॉल्व भी नहीं हो सकती। हाँ, उसका होल्डर, उसका रूलर जरूर बदल सकता है। इसी Sovereignty के बारे में कहा जाता है the king is dead, long live the king, मतलब कि राजा मर गया है फिर भी राजा अमर रहे, इस तरह की बात कही जाती है, क्योंकि ये एक ऐसा राजा है जो कि पर्सोनिफाइड नहीं है, ये एक फिनोमिना है, ऑमनी प्रेजेंट है। स्टेट है तो Sovereignty तो होगी ही होगी, राइट। और है sovereignty terminates only if the state is completely destroyed और annihilated by natural calamities, otherwise it is permanent. Sovereignty का खात्मा तभी होता है, टर्मिनेट ये तभी होती है जब पूरा का पूरा स्टेट ही चला जाए भाई, ठीक है। वो स्टेट ही नहीं एग्जिस्ट किया, किसी बड़े देश ने उसके ऊपर यू नो आक्रमण करके उसे कब्जा कर लिया, तो वो पुराना स्टेट का एग्जिस्टेंस ही ख़त्म, तो वो पुरानी Sovereignty भी ख़त्म। अब वहाँ पे एक नई Sovereignty होगी इस बड़े देश की जिसने उस पर हमला किया था, ठीक है। या फिर नेचुरल कैलमिटीज़ हो जाती है, यानी कि कभी आपदा आ जाती है, लाइक भूकंप वगैरह आ जाता है। जैसे भूकंप जब आया था तो नेपाल की बहुत बुरी हालत हुई थी, राइट। हालांकि वो स्टेट नहीं डिस्ट्रॉय हो गया, पर कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि बहुत ऐसी भयानक ऐसी आपदा आ गई, आ, ईश्वर का प्रकोप कह सकते हैं, बढ़ गया, जिसकी वजह से स्टेट ही कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय हो गया। तो काहे बात की Sovereignty, स्टेट है तो Sovereignty एग्जिस्टेंस में रहेगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हालांकि याद रखिएगा। तो ये रहा परमानेंस के बारे में। अब आगे चलते हैं, इनडिविजिबिलिटी, ठीक है। इनडिविजिबिलिटी का क्या मतलब है? Sovereignty can not be divided into parts. Calhoun का कहना है dividing sovereignty actually destroys it. Gettel का कहना है division of sovereignty creates multiple states and destroys. Sovereignty represent supreme will, division and limits. कुल मिला के बात है, इंडिविजिबिलिटी का कहने का मतलब कि Sovereignty को आप डिवाइड नहीं कर सकते। द मोमेंट आपने ये सोचा कि Sovereignty को डिवाइड कर दिया जाए, है ना, बांट दिया जाए, पावर को बांट दिया जाए, Sovereignty मतलब सुप्रीम पावर, उसको बांट दिया जाए, तो फिर Sovereignty है ही नहीं, वो कुछ और है। फिर वो Sovereignty तो खत्म, फिनोमेना खत्म। डिवीजन की बात आते ही फिनोमेना खत्म। और ये बात कॉलहून और गेटल नाम के इन थिंकर्स ने भी कहा है।
ठीक है। और Sovereignty सुप्रीम विल को रिप्रेजेंट करता है भाई, वो जो भी उसको एक्सरसाइज करने वाली अथॉरिटी है, Sovereignty को एक्सरसाइज करने वाली, वो सुप्रीम विल होती है, जो उसकी इच्छा होती है वो होता है स्टेट में, ठीक है। और अगर आप उसे डिवाइड करोगे तो Sovereignty का जो बेसिक एसेंस है, सुप्रीम विल, वही खत्म हो जाएगा, है ना। तो वो पावर फिर डिवाइड हो गई ना, कुछ पावर इनके पास, कुछ पावर इनके पास, तो कोई भी ऐसा बंदा नहीं है जिसकी बात हर कोई मानता है, है ना। तो सुप्रीम पावर तो रही नहीं, पावर वाले चाहे जितनी बड़ी हो, पर सुप्रीम तो रही नहीं डिवीजन के बाद, तो एसेंस ही खत्म हो गया, इसलिए Sovereignty का है बात की। और, और क्या है, no two sovereign within a state. जाहिर सी बात है भाई, डिवीजन नहीं हो सकता, इसका मतलब कि एक स्टेट में दो सवरेन नहीं हो सकते, एक स्टेट में एक ही सवरेन होगा। Critique about federal state division is invalid, only exercise of power is divided, sovereignty remains within the whole state. ठीक है, अब फेडरल स्टेट में क्या होता है, फेडरल स्टेट में डिवीजन ऑफ पावर हो जाता है, ठीक है। जो स्टेट्स हैं उनके पास कुछ ऐसी पावर्स होती हैं जो कि सेंट्रल से भी ज़्यादा होती हैं, जैसे कि हमारे देश में भी है, हमारे देश में सुप्रीम अथॉरिटी थोड़ी है, Sovereignty थोड़ी है। हमारे देश के बारे में कहा जाता है ना, एक स्टेटमेंट है बहुत ही फेमस, एग्जैक्टली मुझे याद नहीं आ रहा है वो, कि, अ, India is a country, uh, sorry is a, uh, federal state with a centralising tendency. कुछ कुछ चीज़ों में हमारा जो देश है इंडिया वो फेडरल है और कुछ चीज़ों में सेंट्रलाइजिंग टेंडेंसी भी दिखाई पड़ती है। बहुत से ऐसे मामले हैं जहाँ पर आप पाओगे कि जो स्टेट है उसी की बात फाइनल होती है। कुछ ऐसे मामले होते हैं ऐसा स्टेट लिस्ट में जिसमें कि स्टेट की ही बात फाइनल होती है, उसी की बात सुनी जाती है, और कुछ ऐसे मामले होते हैं जिसमें कि दोनों में क्लैश होने पर यूनियन की बात सुनी जाती है। तो कोई भी ऐसा स्टेट जो कि फेडरल है इन फॉर्म, यानी आप वहाँ पर फेडरलिज्म है, तो वहाँ पर डिवीज़न ऑफ पावर हो गया जो कि कम्प्लीटली इनवैलिड हो जाएगा। ऐसे फेडरल स्टेट में Sovereignty एग्जिस्ट नहीं कर सकती, ठीक है। Sovereignty होल स्टेट के साथ, अ, वेस्टेड होती है, उसमें निहित होती है, और वहाँ पर अगर फेडरलिज्म है, डिवीज़न ऑफ पावर है, तो वहाँ पर Sovereignty का एग्जिस्टेंस पॉसिबल नहीं है। ये रहा आपका इंडिविजिबिलिटी के बारे में। अब चलते हैं हम अपने अगले पॉइंट के ऊपर, इनएलियनेबिलिटी। इनएलियनेबिलिटी का क्या मतलब होता है? Sovereignty is inalienable, it can't be transferred without destroying it. Transferring the supreme power makes one cease to be a sovereign. Abdication of monarchs doesn't alienate it, a change, it is a change. Comparison history rights है ना। तो <clears throat> इनएलियनेबिलिटी का क्या मतलब है कि Sovereignty जो है वो एक इनएलियनेबल चीज़ है। कहने का मतलब आप इसे किसी को दे नहीं सकते। ये कोई ऐसा राइट नहीं कि मान लीजिए आपकी कोई प्रॉपर्टी है जिस जो आपकी थी, आप उसके मालिक थे, आपने उसको किसी को ट्रांसफ़र कर दिया, कोई और आपका मालिक हो गया, आपका बेटा, आपका दोस्त, आपका भाई, ठीक है, आपके पिता ने आपको कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र कर दी, पहले वो मालिक था, अब आप हो गए। Sovereignty ऐसी चीज़ नहीं है भाई कि आप किसी को ट्रांसफ़र कर दोगे या किसी को एलियनेट कर दोगे। अगर आप इसे किसी और को देते हो तो ये Sovereignty चीज़ ही ख़त्म हो जाएगी। कहने का क्या मतलब कि transferring the sover-, supreme power makes one ceases to be sovereign.
यानी कि मान लीजिए इसका कंपैरिजन यहाँ पे देख दिया हुआ है, comparison is tree rights life personality transfer. Like इस तरीके से मेटाफोरिकल सेंस में समझिएगा इस बात को कि मान लीजिए आप अपना जीवन जो है, आप अपनी जो लाइफ है वो किसी और इंसान को देना चाहते हैं। प्रॉपर्टी तो आप अपनी किसी और को बड़े आराम से दे सकते हो कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करके, पर आप अपनी लाइफ, अपनी पर्सनैलिटी, अपनी सोच वो आप किसी और को ट्रांसफ़र करना चाहते हो, अपना जीवन किसी और को देना चाहते हो तो आपको जान देना होगा। फिल्मी गानों में अक्सर होता है ना, दिल दे, दे दिया तुझे सनम, है ना, भाई दिल दे देगा तो जिंदा कैसे रहेगा। तो यही बात है कि अगर आप किसी स्टेट की Sovereignty ट्रांसफ़र कर देते हो ना, तो उस स्टेट का एग्जिस्टेंस ही ख़त्म हो जाता है, वहाँ पर Sovereignty रह ही नहीं जाती। फिर Sovereignty किसी स्टेट की जब डिस्ट्रॉय होगी तभी किसी और को मिल पाएगी। लाइफ के एग्जाम्पल से आप समझ सकते हो, ठीक है। ट्रीज राइट भी है। ट्रीज राइट यहाँ पे कहने का मतलब है, ट्री के बारे में भी आप ये बात कह सकते हो मेटाफोरिकल सेंस में कि ट्री के पास पावर है पत्तियाँ उगाने की, डालें उगती हैं, कभी फूल होते हैं, फल होते हैं। कभी आप किसी पेड़ की पतझड़ के मौसम में नोटिस करो, पत्तियाँ झड़ जाती हैं, वो फिर आ जाती हैं, ठीक है। आप उसकी डाल काट दो, फिर नई डाल उगाएगी। पर ट्री जो अपनी इस, जो पत्तियाँ उगाने की और डाल उगाने की जो शक्ति है किसी और ट्री को नहीं दे सकता जब तक वो अपने आप को ख़त्म ना कर दे, राइट। और इंसानों के बारे में भी सेम वही बात है, आप अपना जीवन किसी और को नहीं दे सकते जब तक आप अपनी जान खुद ना दे दो, ठीक है। हार्ट ट्रांसप्लांट मान लो आप करना चाहो या फिल्मी गानों में जैसा दिखाता है, तो मतलब एग्जैक्ट सेंस में नहीं पर मेटाफोरिकल सेंस में आप कॉन्सेप्ट समझने के लिए ये कंपैरिजन किए जाते हैं कि Sovereignty इनएलियनेबल क्यों कही जाती है। द मोमेंट किसी स्टेट ने अपनी Sovereignty किसी और स्टेट को ट्रांसफ़र करी, मान लो किसी बड़े देश ने किसी छोटे देश पर you know army से हमला करके उसकी Sovereignty छीन ली, ट्रांसफ़र कर ली, तो वो Sovereignty का एग्जिस्टेंस खत्म। अब एक नई Sovereignty है, Sovereignty अभी भी है, आप कहोगे Sovereignty तो अभी भी एग्जिस्ट कर रही है, बड़ा देश हो गया, नहीं, पर वो पुरानी वाली ख़त्म ट्रांसफ़र होते ही। और यहाँ पे ये है एब्डिकेशन ऑफ मोनार्च, मतलब कि एब्डिकेशन का मतलब होता है त्याग या परित्याग। अगर आप राजा रानी भी हैं तो अगर कोई त्याग कर देता है अपने पद का कि मैं राजा नहीं रहूँगा, जैसे गौतम बुद्ध ने नहीं किया था, वो चाहे सोलह अठारह की उम्र में त्याग कर दिया था उन्होंने, ग्रेट रिनंशिएशन जिसे कहते हैं। तो अगर आप एब्डिकेशन कर देते हो अपने राजगद्दी का, तब भी Sovereignty नहीं चाहती आपकी जगह कोई और राजा बनेगा और उसके पास रहेगी Sovereignty। जब तक स्टेट एग्जिस्ट कर रहा है तब तक Sovereignty एग्जिस्ट करेगी। और द मोमेंट आप Sovereignty को ट्रांसफ़र करना चाहते हो किसी एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, तो आपको पुरानी वाली Sovereignty को डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा, ठीक है। यही मतलब है इनएलियनेबिलिटी कैरेक्टरिस्टिक का। आगे चलते हैं। हाँ, ये भी है कि मर्जिंग, ये देखो वही जो बात मैं आपको कहा, merging state transfer the sovereignty, losing the territory loses the sovereignty. अब भाई स्टेट ही नहीं रहा, टेरिटरी मान लो, वही एग्जांपल कि भाई अगर किसी देश पर हमला कर दिया गया, उसकी टेरिटरी छीन ली गई, टेरिटरी छीन ली गई मतलब उसका स्टेट गया, क्योंकि स्टेट का एक एसेंशियल टेरिटरी भी होता है, और स्टेट गया तो Sovereignty भी गई।
इनपर्स्क्रिप्टिबिलिटी है ना, कठिन कठिन वर्ड है इनपर्स्क्रिप्टिबिलिटी। इसका क्या मतलब है कि sovereignty does not lost through, lost through time lapse. समय के साथ Sovereignty नहीं बदल जाती, है ना। स्टेट छोटा बड़ा हो सकता है, मान लो स्टेट कोई राजा था, उसका बड़ा राज्य था, कुछ राज्य छूट गया, कुछ राज्य उसने और कब्जा कर लिया, स्टेट बड़ा छोटा हो सकता है पर Sovereignty अपनी जगह रहती है। स्टेट एग्जिस्टेंस में है, Sovereignty एग्जिस्टेंस में है, ठीक। टाइम का उसके ऊपर ऐसा नहीं होता। और लास्ट कैरेक्टरिस्टिक है हमारा exclusiveness. Sovereignty exclusively belongs to the state. Only one sovereign in a state legally compels the citizens' obedience. No other entity holds sovereignty. No sharing of sovereignty. Presence of two sovereign implies that two states, not one. Exclusiveness, जाहिर सी बात है, Sovereignty किसी एक अथॉरिटी के पास ही होगी। वो कोई सरकार हो सकती है, वो कोई एक इंसान भी हो सकता है, वो कोई मिलिट्री ग्रुप भी हो सकता है, वो कुछ भी हो, पर वो एक अथॉरिटी होगी। किसी स्टेट में एक ही अथॉरिटी होगी जो कि Sovereignty एक्सरसाइज करेगी। अगर कोई और एंटिटी है जो कि Sovereignty, मतलब लाइक दो एंटिटीज़ हैं उसी सेम स्टेट में जिनको आप कहते हो कि Sovereignty एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो फिर भाई वो एक स्टेट नहीं, वो दो स्टेट्स हैं, ठीक है। एक स्टेट में दो ऐसी एंटिटी हुई जो कि ऐसी अथॉरिटी एक्सरसाइज करती हैं जो कि सुप्रीम है, तो इसका मतलब वो एक स्टेट है ही नहीं, वो दो स्टेट है, ठीक है। तो ये हो गया एक्सक्लूसिवनेस, अ, कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब। तो ये पांचों कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो आपको पता होने चाहिए Sovereignty के बारे में। अब हम फाइनली आ जाते हैं ऑस्टिन की Monistic थ्योरी ऑफ Sovereignty। ये थ्योरी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और अक्सर आपके कॉलेज एग्जामों में इस पर क्वेश्चंस आते ही रहते हैं, ठीक। तो इसको ध्यान से पढ़िएगा।